कोरोना की सेकंड वेव से लड़ने के लिए एक प्रकार से जीलों के आप सबसे प्रमुख युद्धा है एक दीके कोरोनार मृत्तों भी छिल उन्नों दीके भारो तेरबुके कालो चोत्रा के शामराचो भीस्तार सो वर्षों में आई इस सबसे बड़ी आपदा में हमारे पात जो संसाधन है उनका बहतर से बहतर उप्योग करके आपने इतनी बड़ी लहर का मुकाबला किया है साथियों आपसे बादचीत की शुरुआत मैं मैं आपको वो दिन याद दिलाना चाहता हूँ जब आप इस सेवा में आने के लिए तैयारे कर रहे थे आप याद करिए जब आप सिविल सर्वेसेज या अन्य परिशाओं के लिए जुटे थे तो आप अपने परिश्रम पर अपने काम करने के तरीका पर सबसे ज़्यादा विश्वास करते थे आप जिस भी खेत्र में रहे हूँ वहां की छोटी छोटी बारिके से परिचीत होते हुए आप सोचते थे कि मैं इस दिक्कत को इस तरह दूर करूँगा आपकी यह सोच आपकी सफलता की सीडी भी बनी आज परिश्थित्यों ने आपको अपनी ख्षमताओं की नई तरह से परिशाद देने का अउसर दिया है अपने जिले की छोटे सी छोटी दिक्कत को दूर करने के लिए पूरी समवेदन सिल्टा के साथ लोगों की समस्याओं का समाधान करने के लिए आपकी यही भावना काम आ रही है हाँ कोरोना की इस काल ने आपके काम को पहले से कहीं अधीक चैलेंजिक और डिमांडिंग बना दिया है महामारी जैसी आपदा के सामने सबसे ज़्यादा एहमियत हमारी सम्वेदन सिल्टा और हमारे होसले की ही होती है इसी भावना से आपको जन जन तक पहुँचकर जैसे काम कर रहे हैं उसको और अधिक टाकत से और अधिक बड़े पहमाने पर करते ही रहना है साथियों नए नए चैलेंजिस के बीच हमें नए नए तोर तरीकों और समाधानों की जरुरत होती है और इसलिए ये जरुरी हो जाता है कि हम अपने स्थानी अनुभवों को साजा करें और एक देश के रुप में मिलकर के हम सब काम करें अभर लगों करेंजिस कि भूले जरुरी का मीमें मिलकर करें झाल झाल